इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह लेप्टॉब में अंडरिस्कोर किस तरह टाइप कर सकते हैं चलिए देखते हैं तो अगर मैं इसे डारेक्ट टाइप करना चाहूं तो ये टाइप नहीं होगा जैसे मैं ये बटन दवाता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो यह type नहीं हो रहा है यह minus का symbol type हो गया है मुझे तो underscore type करना है तो मैं इसे पहले cut करता हूँ laptop में underscore type करने के लिए आपको पहले shift का button दबाना है और फिर वो button जहाँ पर underscore है इस तरह फिर से सुनिए पहले shift उसके बाद underscore तो इस तरह आप underscore type कर सकते हैं laptop में